Welcome back दोस्तों, finally हमारे पास आचुका है OnePlus 12 War इसे पहले हमने चेक आउट किया था अपने चैनल के उपर OnePlus 12 को काफी कमाल का वो भी फोन था और आज हम चेक आउट करने जा रहे हैं OnePlus 12 War को प्राइजिंग की बात करें तो 12 War स्टार्ट हो जाता है 40,000 रुपीज से और हमारे पास भी इसका बेस वेरियंट है जिसमें हमें देखने को मिलती है 8GB की राइम, 128GB का स्टोरेज तो चलिए आज की वीडियो में करते हैं अन्बॉक्सिंग और फस्ट इंप्रेशन्स इस कमाल के फोन के लेट स्टार्ट इस इस भी बॉक्स वन प्लस 12 वार रेट कलर का बॉक्स यहां पर भी आपको देखने को मिलेगा जैसे वन प्लस 12 में मिलता है तो समनी की तरफ यहां पर दिखा है वन प्लस 12 और बैक साइड आते हैं यहां पर आप देख सकते हैं 8GB RAM 128GB internal storage वाला वेरियंट है बेस वेरियंट तो वी हैव आर प्रीमियम कटर इसको भी अभी कर लेते हैं कटर को तो जरूर यूस करेंगे जी यह देखें आप यह क्या बात है बहुत आहिस्ता से इसको हम सील से हटाएंगे हैं क्या बात सो लेट्स अनबॉक्स देस पन्नी उतारने का जो मज़ा है यह नेक्स लेवल होता है WAS ओएट्स ओपन दाबॉक्स ओहो ओहां ही लग रहा है जिए शोनेवर सेटल ओके पर अबशावर आई होप की कवर होगा इसके अंदर जी हां यहां पर आपको मिलेगा स्टीकर थैंक यू वाला कार्ड काफी सारे नाम लिखे कोईक गाइड एंड सेफ्टीक और यह दोस्तों हमारा कवर क्वालिटी ठीक है नॉट सो ग्रेट सो धन्वी हाव फोन और यह जो कलर है दोस्तों यह काफी एक्साइटिंग कलर हमारे पास है इसको कहते हैं कूल ब्लू सो चलिए इसको भी unwrap कर लेते हैं unboxing का experience ओहो हो काफी premium लग रहा है दोस्तों यह oneplus 12 वार just look at the color जी हाँ cool blue है यह हमारे पास और glass bag में कितना ज्यादा यह shine कर रहा है यह आप देखें बहुत shiny है इसके ओपर अभी हम आएंगे box content और देख लेते हैं सो यहां पर कुछ भी नहीं है चोटा सा कार्ड ओके भाई काफी बड़ी ब्रिक यहां पर भी आपको मिलेगी जी हां 100 वार्ट सुपर वूक चार्च यह सबसे बड़िया चीज़ लगती है वाई वन प्लस की की ब्रिक आपको साथ में मिलती है देन वी हैव जी हां टाइप ए टू टाइप सी की रेट केवल सो देट सौल बॉक्स में और कुछ नहीं है इसमें आपको एक और कलर ऑप्शन मिलता है वन प्लस 12 वार में वो है ब्लैक इसमें आपको एक और कलर ऑप्शन मिल जाता है जिसको गहते है आयरें ग्रे और वो मैट लुक में आता है अलाकि उसमें भी आपको बैक में ग्लास मिलेगा बट अगर आपको मैटी लुक चाहि ले मिल जाता है तो ग्रिपिंग काफी अच्छी आ जाएगी फोन की हाथ में कैमरा मोड्यूल पर आप नजर डालिए काफी जादा सिमिलर है वन प्लस 12 की तरह ही यहां पर हमारे पास यहां पर आपको में फिनिश में और यहां पर एक शाइनी बैक है बट दोनों में ग्लास है यह वडिया चीजे बागी दूस्तों आप साइड में देखें तो यहां पर आपको अलूमीनियम का फ्रेम मिल जाता है जो काफी बढ़िया चीज है इस प्राइस पॉइंट पे और काफी चोटा सा यह और काफी बढ़िया लग रहा है यह राइट साइड में आएंगे तो यहां पर आपको मिलेगा पावर बटन उसके ओपर वॉल्यूम के बटन से हैं और यह भी काफी प्रियूम से लग रहे हैं टॉप पे आप देखिए तो आपको मिल जाती है यहां पे पे मिल जाती है डूवल सेंट रबर में मिल जाती है अवर ओल्ड दोस्तों दिजाइन फोन का का ज्यादा सिमिलर है जैसे आपको वन प्लस में मिलता है वैसे ही 12 वार का भी है वेट की जहां तक बात है मुझे 12 थोड़ा सा ज्यादा है और 12 वार थोड़ा सा लाइट फील क पर लगने के तो बाद यह और भी ज्यादा बढ़िया लग रहा है अब जो इसकी ग्रिप है ना वह जादा बैटर हो जाएगी कवर लगाने के बाद शिपरी आपको बिल्कुल भी फील नहीं कराएगा यह लेकिन यह जो आपको कवर मिल रहा है बॉक्स के साथ में इसके ऊ ब्लू कलर हमारे पास आया है सब कुछ इसके अंदर आपको ब्लू ही मिल रहा है वाल पेपर भी ब्लू है एक बार मैं ब्राइटनेस को एड़ेस्ट कर देता हूं जी हां सो यह हमारा वन प्लस 12 वार फर्स्टाइम सेट अप कर लिया गया है और सबसे बढ़िया चीज यह क 12hr के अंदर भी इअधर को डिस्प्प्ले मिल रहा है काफी फीच्षी ओलिटी का है रही गैलार के अंदर देवेटेनेसे का मिल रही है और यसे कहते हैं pro xdr स्क रिफरे रिभरे वने रही घौ में भी दिया एंदर मुझे ऐस सच ज्यादा कुछ डिफरेंस फीड नहीं हो रहा डिस्प्लेग अंदर दोनों ही काफी स्मूध हैं बैदल्स भी दोनों ही के काफी ज्यादा सेम से लग रहे हैं एक बार कैमरा की एप्लिकेशन को ओपन कर लेते हैं और यहां पर शटर स्पीड देख लेते हैं जी कैमरा वाई डीटेल्स तो यहांवे भी आ रही हैं बाकी वीडियो के अंदर आपको फ्रंट में 1080p 30fps का ओप्शन मिल रहा है रियर में जाएं तो यहां पर आपको मिल रहा है 4K 60fps तो यह भी बड़िया चीज है फिंगर्प्रिंट सेंसर की स्पीड देख लेते हैं ओके फा डीजन वेस 14.0 पर वर्किंग है 27GB जो स्टोरेज है वो अल्रेडी यूज़ है 100GB का स्पेस अवेलेबल रहेगा साथ में यहां पर देखिए प्रोसेसर इस बार काफी कमाल का यूज़ किया गया 12 वार के अंदर स्नैप्डगन एड़ेंट 2 आपको मिल रहा है 39,000 लुपीज में अगर आप बैंक कॉफर में इसको लेंगे और यह बेस वेरियंट है 5500 डेमेच की बैटरी है 8GB की रहम आती है से आप एक्सपेंड भी कर सकते हैं 4GB के साथ बल्कि 8GB के साथ भी कर सकते हैं कैमरा यहां पर दिये गए 50 प्लस 8 प्लस 2 यहां 50 MP का मेन कैमरा है 8 MP का ल्टरा वाइड एंट 2 फॉर मैक्रो फ्रेंट कैमरा यहां पर 16 यूस किया गया है साइट बाइस अगर आप देखें 12 और 12 वार के बीच में तो देखें 12 के अंदर आपको मिल रहा है 50 MP प्लस 48 प्लस 64 फ्रेंट में भी यहां पर 32 MP है लेकिन 12 वार में आपको 16 MP की सेलफी मिल रही है यहां पर 8 Gen 3 आ रहा है और इधर आपको मिल रहा है तो प्राइजिंग का भी डिफ्रेंस है दोनों के बीच में 25,000 डुपीस का गया पारा है काफी बड़ा गया यह उसे साब से जो प्रोसेसर रिवी वीडियो बहुत ही जल्द अप्लोड किया जाएगा कोई भी सवाल है आपका वन प्लस 12 वार से रिलेटेड तो आप लोग पूछ सकते हैं कॉमेंट सेक्शन में इसका जो डीटेल रिवी वीडियो आएगा उसके इंदर सारे डाउट्स आपके लेंगे सारे क्वेश